बात करने के लिए लॉगिन करें W W W dot astro Tak dot com.
नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका astro tak पे। दोस्तों, मैं हूं Shruti Dwivedi और आज हम बात करेंगे आज के दिन के किस्मत के पत्तों के बारे में। तो चलिए बात कर लेते हैं क्या कह रहे हैं आज के दिन के आपके टैरो कार्ड्स, क्या कुछ लिखा है आपके भविष्यफल में। और जी हाँ, शो के अंत में मैं दूंगी आपको आज के दिन का दिव्य उपाय। चलिए जान लेते हैं। पहली राशि मेष राशि। मेष राशि वालों, फाइनेंशियल इन्वेस्टमेंट्स में थोड़ा सा केयरफुल रहना है। कहीं पैसे फंस जाएं तो मिलने की दिक्कत है। यदि आपने लोन्स के लिए अप्लाई किया है, कहीं से आर्थिक सहायता की उम्मीद करी है तो वो भी दिक्कत का काम हो सकता है। फाइनेंशियली ये टाइम थोड़ा सा टफ नज़र आ रहा है। आज के दिन धन से जुड़ा कोई भी निर्णय ना लें, नहीं तो परेशानियां आपकी बढ़ सकती हैं। इस समय थोड़ा सा सावधान रहकर चलेंगे तो आपके लिए बेहतर रहेगा। चलिए बात कर लेते हैं अब अगली राशि वृषभ राशि वालों के कार्ड्स क्या कह रहे हैं। वृषभ राशि वालों, केयरफुल रहना है आपको भी, और कहाँ सावधान रहना है बता देती हूँ। किसी बात को लेकर वाद विवाद इतना छिड़ जाएगा कि हो सकता है कि उस विवाद का कोई अंत ना निकले, यानी कि अग्री टू डिसएग्री वाली सिचुएशन रहेगी। कोई मतभेद बढ़ सकता है, कोई डिफरेंसेस इन ओपिनियन बढ़ सकते हैं जो कि आपके लिए चैलेंजिंग हो सकते हैं। आपको थोड़ा सा सावधान रहना है। यदि आपको ऐसा समझ में आए कि कोई विवाद बढ़ रहा है, कोई बातचीत बढ़ रही है, तो फ़ौरन अलग हो जाए, क्योंकि चीज़ें बढ़ के आपके लिए नुकसान के रूप में हो सकती हैं। तो आपको थोड़ा सा सावधान रहना ज़रूरी रहेगा। चलिए बात करते हैं अब अगली राशि क्या कह रहे हैं मिथुन राशि वालों के कार्ड्स। मिथुन राशि वालों कार्ड आया है आपका फोर पेंटिकल्स। इस टाइम पे आप जहाँ बैठे हैं, जिस स्थान पर बैठे हैं, उसको बना के रखें, यानी कि करियर को लेकर कोई भी निर्णय ना लें इस समय। जो चीज़ें जैसी हैं उनको उतना मेंटेन करना ज़रूरी है, नहीं तो वो भी हाथ से फिसल सकता है। अभी जैसी परिस्थिति है उसको बना के रखें, नहीं तो हाथ से निकल जाएगा तो आने वाले समय में दिक्कतें बढ़ जाएंगी। तो आपकी परिस्थिति जैसी है उसको बना के चलें, आपके लिए वो बेहतर रहेगा। चलिए बात कर लेते हैं अगली राशि क्या कह रहे हैं कर्क राशि वालों के कार्ड्स। कर्क राशि वालों किसी प्रकार का विश्वासघात हो सकता है। आपको चीज़ें इस समय समझ में नहीं आ रही हैं। हो सकता है कि कोई व्यक्ति विशेष जिससे आपने बहुत विश्वास किया हो, क्योंकि विश्वासघात तो अपने ही करते हैं, तो ऐसे व्यक्ति विशेष से सावधान रहना है। यानी कि मन की बात बहुत जल्दबाजी में किसी को नहीं बतानी है, नहीं तो परेशानी हो सकती है। कोई लीगल मसला चल रहा हो तो वहाँ भी सावधान रहें। पीठ से, स्वास्थ्य से जुड़ी समस्या है तो वहाँ भी परेशानियाँ बढ़ सकती हैं। तो कई ऐसे आपकी लाइफ के पैरामीटर्स हैं जहाँ पे आप यदि सावधान रहें तो आप आज के दिन को आराम से टाल सकते हैं, पर छोटी छोटी अड़चनों का सामना करना पड़ सकता है। बहुत ज़्यादा उम्मीद आज के दिन नहीं नज़र आ रही है। तो ये तो था मिथुन राशि सॉरी कर्क राशि वालों का हाल। सिंह राशि वालों चलिए जानते हैं। सिंह राशि वालों, आ, मेहनत बहुत कर रहे हैं और ये समय मेहनत का ही है। परिश्रम करेंगे तो ही फल मिलेगा। यानी कि यदि आप कोई गोल टारगेट सेट करते हैं तो उस टारगेट को अचीव करने के लिए आपको पहले से कहीं अधिक मेहनत करनी पड़ेगी। बहुत जल्दबाजी में रिजल्ट्स की उम्मीद ना करें। वैसे ही यदि आप करियर में ग्रो करना चाहते हैं तो पहले आपको समझना पड़ेगा कि जिस रास्ते पर आप हैं उस रास्ते तक पहुंचने के लिए और उस मंजिल तक पहुंचने के लिए क्या कुछ ज़रूरी है। यदि आप ये इवैल्यूएट कर पाए कि आपको क्या कुछ सीखना है, चाहे वो स्किल सेट हो, चाहे अपने बिहेवियर में हो, चाहे वो कोई ऐसी चीज़ हो जो कि फ़िलहाल लैकिंग लग रही है, तो उस चीज़ पर फोकस करके आगे बढ़ें, आप आराम से आगे बढ़ पाएंगे। लेकिन आज का दिन मेजर फोकस करेगा कि आप कुछ नया सीखें और सीख कर ही आगे बढ़ें। बिना सीखे आगे बढ़ने से आपको दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है भविष्य में। चलिए बात कर लेते हैं हम कन्या राशि वालों के बारे में। कन्या राशि वालों दिन बहुत खास नहीं नज़र आ रहा है। सबसे पहले तो हेल्थ रिलेटेड इश्यूज आ सकते हैं। यदि आपको ब्लड प्रेशर या हार्ट से जुड़ी कोई समस्या है तो केयरफुल रहें। दूसरी बात, मन के हिसाब के काम आज कम होते हुए नज़र आ रहे हैं। जिस हिसाब से आप लोगों से उम्मीद करें, जिस हिसाब से आप संबंधों से उम्मीद करें, जिस प्रकार से आप अपनी रिलेशनशिप्स में, पार्टनरशिप्स में, बिजनेस में, ऑफिस में लोगों से उम्मीद करें, तो हो सकता है कि उनमें से कई लोग आपकी उम्मीद पर खरे नहीं उतरे। तो आपको वहाँ पे थोड़ा सा केयरफुल रहना है, यानी कि आपको बहुत ज़्यादा उम्मीद नहीं करनी है। और हाँ, विश्वासघात से आपको भी सावधान रहना ज़रूरी है। चलिए बात करते हैं अगली राशि तुला राशि वालों के बारे में। तुला राशि वालों, फिलहाल ऐसा लग रहा है कि आज के दिन आपका मन करेगा कि छुट्टी लेकर आराम कर लें, कोई काम ना करें, रेस्ट करें। यानी कि आप जिस जोन में हैं उस जोन से निकलने का मन नहीं करेगा। जिस एरिया में, कंफर्ट जोन में आप पड़ गए हैं उससे निकलने का प्रयास करें। यही आपके लिए फ़िलहाल चुनौती है। आप में से कई लोगों को स्वास्थ्य से जुड़ी समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है, हेल्थ रिलेटेड इश्यूज़ का सामना करना पड़ सकता है और हेल्थ का विशेष तौर पर, क्योंकि आपकी अढ़ैया भी चल रही है, तो आपको विशेष तौर पर ध्यान देना ज़रूरी रहेगा। चलिए बात करते हैं अगली राशि वृश्चिक राशि वालों के बारे में। वृश्चिक राशि वालों, आज के दिन में मन में थोड़ी सी हताशा हो सकती है। हताशा किस बात को लेकर होएगी? कहीं ना कहीं अकेलेपन का सामना करना पड़ेगा। हो सकता है कि आप में से कई लोग सब कुछ होते हुए भी, जिसे कहते हैं ना भीड़ में अकेला, अपने आप को महसूस करें। तो ये थोड़ा सा एक डिसअपॉइंटमेंट नज़र आ रहा है जो कि थोड़ा चैलेंजिंग हो सकता है और मन में दुविधा का कारण ला सकता है। यानी कि स्ट्रेस लेवल फ़िलहाल आपके इंक्रीज रहेंगे और अपने स्ट्रेस को मैनेज करने के लिए आपको थोड़ा सा प्रयासों का और मेहनत का जो है, मेहनत की दिशा में प्रयास करना बहुत ज़्यादा आवश्यक रहेगा। तो टोटल मैं कहूँगी वृश्चिक राशि वालों, आज के दिन मायूस ना हो, बहुत ज़्यादा एक्सपेक्ट ना करें, आध्यात्म की तरफ अपनी एनर्जी को डाइवर्ट करें। चलिए बात करते हैं हम धनु राशि वालों के बारे में। कार्ड आपका बेहद खास निकला है आज के दिन, जिसे मैं कहती हूँ टैरो में सबसे प्यारा कार्ड कहा जाता है, विश कार्ड, यानी कि मन चाही इच्छाओं की पूर्ति होगी आज के दिन।
अभी तक आपने जो चाहा है, सोचा है, करना चाह रहे हैं, वो सारी इच्छाएं इस समय पूरी होती हुई नज़र आ रही हैं, जो कि आपके लिए बेहद ख़ास रहेगी। विश कार्ड जब निकलता है ना तो बहुत सोच समझ के कुछ मांगना चाहिए, क्योंकि मांगी हुई हर इच्छा आज के दिन आपकी पूरी होती हुई नज़र आ रही है। निर्विघ्न काम पूरे होंगे। जो कुछ आप प्लान करके चल रहे हैं, बेझिझक आगे बढ़िए, आपके लिए बेहद खास रहेगा। चलिए बात करते हैं अगली राशि मकर राशि वालों के कार्ड्स क्या कह रहे हैं। आपका भी कार्ड बड़ा प्यारा आया है, व्हील ऑफ फॉर्च्यून आया है, यानी कि किस्मत का पहिया घूम रहा है और ये घूम के जो बदलाव ला रहा है वो आपके लिए आश्चर्यजनक रूप में रिजल्ट्स लाएगा। एकदम आप जिसे उम्मीद नहीं कर सकते हैं वो सारे काम आज के दिन पूरे होते हुए नजर आ रहे हैं आप में से कई लोगों के। और आप सोचेंगे कि कहीं ना कहीं किस्मत आपका साथ दे रही है। टोटल मैं कहूँगी आज का दिन आपका मकर राशि वालों बहुत शानदार जाने वाला है। अपने प्रयासों को, अपनी एनर्जी को सही डायरेक्शन में लगाएं तो आपके लिए ग्रोथ निश्चित तौर पर नज़र आ रही है। चलिए बात कर लेते हैं आप आज के दिन एक्वेरियंस की बहुत ज़बरदस्त कार्ड आया है। आप बहुत दिनों से कुछ एक ऑफर, उम्मीद, प्रपोजल का वेट कर रहे थे, खुशखबरी का वेट कर रहे थे। समझ लीजिए आज का दिन वो लेकर आएगा आपके लिए एक ऐसी खुशखबरी जो कि आपके दिन को बेहतर बना डालेगी, कहीं ना कहीं मन में पॉजिटिविटी लेकर आएगी। अगर आप वेट कर रहे हैं एक अच्छी न्यूज़ का, एक अच्छी खबर का, तो ये ही दिन है आपके लिए जो कि बहुत बढ़िया रहेगा। कहीं ना कहीं मन में खुशियाँ बनी रहेंगी, एक सरप्राइज़ भी मिल सकता है। और ख़ासकर रिलेशनशिप्स में अगर आप हैं तो आपकी रिलेशनशिप बहुत प्यारी आज के दिन कुंभ राशि वालों नज़र आ रही है। तो एक्वेरियंस आज का दिन बेहद ख़ास जाने वाला है। बात करते हैं अंतिम राशि मीन राशि, जो करती है सबसे ज़्यादा इंतज़ार। मीन राशि वालों आज के दिन थोड़ा सा सावधान रहना ज़रूरी है। हेल्थ रिलेटेड प्रॉब्लम्स आ सकती हैं, स्वास्थ्य में गिरावट आ सकती है, पीठ से, बॉडी से जुड़ी समस्याएं आ सकती हैं। कहीं ना कहीं अपने आप को बंधा हुआ महसूस करेंगे, जकड़ा हुआ महसूस करेंगे। जहाँ बात आती है बंधन की, तो लीगल मैटर्स में आपको केयरफुल रहना है। कोई लीगल कोर्ट केस चल रहा हो तो केयरफुल रहना है, मन के हिसाब का शायद ना हो इस समय पर। और साथ ही साथ हेल्थ हेल्थ रिलेटेड इश्यूज़ में कोई भी निर्णय तक ना पहुँचे, ये भी आपके लिए एक चैलेंज का काम हो सकता है। तो ओवरऑल मैं कहूँगी इस समय सावधान रहना आपके लिए बेहद ज़रूरी रहेगा। अब बात कर लेते हैं जाते जाते आज के दिन के दिव्य उपाय के बारे में। दोस्तों, गुप्त नवरात्रि चल रही है। आज के दिन आपको दुर्गा सप्तशती के रोगान शेषान पहंसी तुष्टारुष्टा तुकमान सकलान अभीष्टान त्वम आश्रितानाम न विपन्नराणाम त्वम आश्रिताम राष्ट्रताम प्रयांति, इस श्लोक को पांच बार घर के सारे फैमिली मेंबर्स एक ही समय, जिस समय भी आप पूजा करें, चाहे वो सुबह का हो शाम का हो, पांच बार या ज़्यादा से ज़्यादा ग्यारह बार इसका स्मरण सबको ही एक साथ करें तो घर में रोग मुक्ति होगी। यानी कि बीमारियों से यदि जूझ रहे हैं या भविष्य में कोई बीमारी आने वाली है, उसका इलाज बहुत आसानी से हो जाएगा और घर रोग मुक्त रहेगा। दोस्तों, यदि आपको ये मेरा एपिसोड पसंद आया तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करें और आने वाले वक्त में देखते रहिएगा किस्मत के पत्ते astro tak पर। नमस्कार, आपका दिन बेहद बेहद शुभ हो।